Welcome to garud institute of excellent education. आज हम सीखने जा रहे हैं trigonometry का लेसन जो है MATH 2 में, उसका जो 8.1 है वो आज स्टार्ट करने वाले हैं। इसके पहले के वीडियो में मैंने सारे बेसिक्स कवर किए, किए हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, ज़रूर जाके देखना। चलो स्टार्ट करते हैं। practice set, practice set 8.1। अब ये जानने से पहले चलो मैं बेसिक्स भी बता देता हूँ एक बार फटाफट जो ज़रूरत है। अब ज़रूरत क्या है, अब बेसिक्स फॉर्मूले थे, बेसिक्स रेशियोज थे जो थे sine theta is equals to opposite upon hypotenuse, बराबर। फिर cos theta is equals to adjacent upon hypotenuse और टेन थीटा जो था ऑपोजिट अपॉन, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। ये तीन बहुत मेन फॉर्मूले हैं। चलो अब फर्स्ट क्वेश्चन, अ, मैं रीड भी कर रहा हूँ और डिस्प्ले भी हो जाएगा, टेक्स्ट बुक लेके बैठना ज़्यादा फायदे में रहोगे। चलो फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन का डायग्राम बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। डायग्राम अगर नहीं बनाओगे तो समझेगा नहीं क्या किधर से आया है, समझे। पहले डायग्राम बनाना सीख लो अच्छे से। ये है P, ये है, ये है Q, ये है R, ये है 90 डिग्री, हम्म, उसके बाद ओके, हम्म, यहाँ पर गिवन क्या है। अब आपको गिवन क्या दिया है, देखो गिवन आपको दिया है कि एंगल जो आर है, एंगल आर जो है वो 90 डिग्री है, मतलब ये राइट एंगल ट्रायंगल है। और मैंने बताया था कि trigonometry जो होती है वो राइट एंगल ट्रायंगल में ज़्यादा, अ, एफिशिएंटली काम होती है। ओके, अ, पी क्यू आर। तो क्या बोला है, साइन पी फाइंड आउट करो। सबसे पहले क्या बोला है, साइन पी फाइंड आउट करो। अब साइन पी देखो कैसे फाइंड आउट होगा। Sine P is equals to, अब साइन का फॉर्मूला क्या है, ऑपोजिट, ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस, तो लिख दो ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस। अब वो ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस तो लग गया, पर ऑपोजिट और अपॉन हाइपोटेनियस, अब ऑपोजिट कौन सा साइड, अब ये पी वाला एंगल देखो यहाँ पर है, ये पी वाला एंगल। अब साइन पी मतलब क्या है, ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस, तो ऑपोजिट साइड देखो भाई कौन सा है, आर क्यू है, देखो आर क्यू लिख दो ऑपोजिट की जगह पे, अपॉन हाइपोटेनियस। हाइपोटेनियस देखो कौन सा है, हाइपोटेनियस हमेशा याद रखना जो 90 डिग्री का एंगल होता है, ये वाला जो 90 डिग्री का एंगल होता है, इसके ऑपोजिट जो साइड होता है वो 90, अ, वो हाइपोटेनियस होता है। तो हाइपोटेनियस इस, इस केस में कौन सा, अ, कौन सा साइड हाइपोटेनियस है, पी क्यू हाइपोटेनियस है। चलो पी क्यू, तो ये जो R Q upon P Q मिला है ये तुम्हारा साइन पी है। उसके बाद सेकंड क्या फाइंड आउट करने बोला है, सेकंड क्या फाइंड आउट करने बोला है, देखो सेकंड फाइंड आउट करने बोला है cos Q. Okay cos Q ये भी इजी है। कॉस का देखो फॉर्मूला देखो, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस लिख दो, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। तो जो एडजेसेंट देखो, अभी क्यू के, क्यू के रिस्पेक्ट से एडजेसेंट देखना है अब है क्यू के, अभी पहले पी के देख रहे थे, अभी क्यू के। अब क्यू का एडजेसेंट कौन है, ये तो ऑपोजिट हो जाएगा। अब एडजेसेंट कौन है, ये क्यू आर, ये जो है ये वाला एंगल, ये वाला जो साइड है ये क्यू का एडजेसेंट है। एडजेसेंट माने बाजू वाला, एडजेसेंट यानी बाजू वाला। तो एडजेसेंट ये क्यू का बाजू वाला कौन सा साइड है, क्यू आर है, तो लिख दो क्यू आर अपॉन हाइपोटेनस तो सेम ही रहेगा भाई पी क्यू, समझे। ऐसे रेशियोज फाइंड आउट करने हैं। थर्ड, अब मैं एक बता दे रहा हूँ, बाकी के सब सॉल्व होंगे, पर जाके पहले एक बार अपने खुद से ट्राई करना, समझे। अब टेन पी, थर्ड वाला क्या है टेन पी, अब पी से वापस आ जाओ। टेन पी देखो क्या है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट है, तो पी के रिस्पेक्ट से ऑपोजिट कौन सा हुआ, ये R Q, opposite upon, opposite upon adjacent. तो ऑपोजिट देखो, ऑपोजिट कौन सा है, यहाँ से ऑपोजिट देखो आर क्यू है, आर क्यू दिखा। उसके बाद एडजेसेंट कौन सा है देखो, यहाँ से पी के रिस्पेक्ट से पी आर, समझ रहा है ना, समझ रहा है। चलो आगे देखो फोर्थ वाला टेन क्यू, ओके ये कर लोगे, चलो ट्राई करो। Ten Q, ten Q try करो, मैं सॉल्व कर दे रहा हूँ। देखो टेन क्यू, देखो यहाँ पर क्यू है, अब टेन का मतलब क्या है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट है, बराबर, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। ऑपोजिट देखो, ऑपोजिट ये क्यू का जो ऑपोजिट साइड है वो देखो, क्यू का देखना है ना अपने को भाई, ये जो रहता है ये एंगल रहता है, हाँ ये जो पी है, ये जो क्यू है, ये क्यू का देखो, क्यू का एडजेसेंट, क्यू का ऑपोजिट कौन है, यहाँ पर क्यू का ऑपोजिट है पी आर, पी आर लिख दो, बराबर। एडजेसेंट देखो कौन है, क्यू का क्यू आर, एडजेसेंट माने बाजू वाला, अभी भी बता रहा हूँ मैं। तो ये सारे जो हो गए तुम्हारे रेशियोज हो गए। अब वैसे ही सेम टू सेम आपका सेकेंड सम है, सेकेंड सम। अब सेकेंड सम देखो क्या है, सेकेंड सम का डायग्राम मैं बना देता हूँ यहाँ पर, ऐसे कुछ है डायग्राम, माफ़ करना थोड़ा टेढ़ा हो गया, मेरे पास अभी स्केल नहीं है, नहीं तो बना देता मैं। एक्स वाई जेड, ओके, यहाँ पर एक्स है, यहाँ पर वाई है, यहाँ पर जेड है, उसके बाद है, अ, यहाँ पर ए है, ए यहाँ पर है, बी यहाँ पर है और सी, सी यहाँ पर है। चलो, हम्म, अब उसमें फर्स्ट देखो क्या फाइंड आउट करने बोला है, R length of this show the figure the following ratios. Okay, सबसे पहले, सबसे पहले देखो क्या बोला है, साइन एक्स फाइंड आउट करो। अब साइन एक्स के लिए क्या देखना पड़ेगा, एक्स देखो भाई, साइन के लिए क्या है, ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस, इसी में सेम रूल अप्लाई हो रहा है, देख लो सेम रूल है, बस थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर लेक्चर पसंद आ रहा है तो लाइक करना ज़रूर, ताकि मेरे को भी मोटिवेशन आए कि और लेक्चर्स बनाऊँ मैं। ऑपोजिट अभी देखो कहाँ पर है एक्स का, देखो एक्स यहाँ पर है अपना, एक्स का एंगल यहाँ पर है, तो उसका ऑपोजिट कौन सा हुआ, ये वाई जेड जो है, वाई जेड बराबर, वाई जेड अपॉन, अभी देखो हाइपोटेनस देखो 90 के सामने वाला साइड है, हाइपोटेनस रहता है, तो हाइपोटेनस कौन है, एक्स जेड, समझ रहा है ना, X Z is equals to, ये जेड नहीं है सॉरी, इज इक्वल्स टू है। हम्म, अब वाई जेड देखो, वाई जेड की वैल्यू क्या है, ए है। देखो एक्स जेड की वैल्यू क्या है, देखो सी है, तो ए अपॉन सी आ गया आपका आंसर। तो सेकंड, सेकंड वैल्यू कौन सी फाइंड आउट करने बोला, देखो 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 फटाफट, सेकंड वाला देखो टेन जेड है, दिखा टेन जेड, टेन जेड। अभी टेन की देखो, टेन का क्या है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट है, opposite upon adjacent is equals to, अब जेड, जेड के रिस्पेक्ट में देखना है, मतलब ये वाले एंगल के रिस्पेक्ट से देखना है। ऑपोजिट, ऑपोजिट कौन है, वाई एक्स वाई, ऑपोजिट है एक्स वाई, और एडजेसेंट कौन सा है भाई इसका, इसका एडजेसेंट है नहीं बाजू वाला कौन सा साइड है, वाई जेड है, Y Z is equals to X Y का देखो वैल्यू क्या है, एक्स वाई का वैल्यू है बी, और वाई जेड, वाई जेड का वैल्यू है ए, बी अपॉन ए। देखो इसका ए अपॉन सी आया, इसका बी अपॉन ए आया। अब थर्ड वाला, थर्ड वाला ट्राई, मैं बोल रहा हूँ अभी भी, तुम ट्राई करो, बाद में देखो सोल्यूशन, देखने के लिए मना नहीं है, पर पहले ट्राई करो। हम्म, थर्ड वाला चीज़ क्या है देखो, फाइंड आउट करने बोला है, कॉस एक्स फाइंड आउट करने बोला है, cos x is equals to, अब देखो कॉस का सबसे पहले फॉर्मूला लगा दो भाई, क्या है, adjacent upon hypotenuse, adjacent upon hypotenuse. अभी एडजेसेंट, एडजेसेंट देखो मतलब एक्स के रिस्पेक्ट से देखना है, तो एक्स देखो कहाँ पर है, यहाँ पर है, एडजेसेंट, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, तो एडजेसेंट कौन है, एक्स वाई, देखो एक्स वाई है। उसके बाद एक्स वाई के बाद देखो हाइपोटेनियस कौन सा है, हाइपोटेनियस यानी 90 के सामने वाला साइड जो ये है एक्स जेड, समझे ना, हाइपोटेनियस यानी 90 के सामने वाला। तो एक्स वाई, एक्स वाई का वैल्यू देखो बाद में कितना है, बी है, और एक्स जेड का देखो कितना है, एक्स जेड का सी है। समझ में आ रहा है। चलो फोर्थ, अभी फोर्थ वाला देखो क्या है, फोर्थ वाला फाइंड आउट करने बोला है, टेन एक्स बोला है, क्या बोला है, tan x, tan x, tan का फॉर्मूला भाई अप्लाई कर दो फटाफट। टेन, टेन का है ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, बराबर ना, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। तो टेन एक्स, एक्स के रिस्पेक्ट में ऑपोजिट बताओ कौन सा है भाई, एक्स के ऑपोजिट में वाई जेड है, बराबर, वाई जेड अपॉन एडजेसेंट देखो कौन सा है, ये एक्स के रिस्पेक्ट में एडजेसेंट वाई एक्स है, वाई एक्स या एक्स वाई जो भी है। तो वाई जेड, वाई जेड देखो कितना वैल्यू है, वाई जेड का ए है, बराबर, और एक्स वाई का कितना वैल्यू है देखो बी है, ए अपॉन बी, समझे। ऐसे सब, ऐसे करके सब वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं। टेन एक्स हो गया, चलो इतना कॉपी कर लो, कॉपी कर लो, आई होप हो गया रहेगा। चलो मैं रफ कर रहा हूँ, ये वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत लगती है मेरे प्यारे दोस्तों। मैं भी आपसे कुछ ही साल बड़ा हूँ, पर जारी है कोशिश कि आप भी सीखें, हम भी सीखें, हम, हमको जितना आता है नॉलेज उतना शेयर करें, क्योंकि बहुत महान जो चाणक्य पंडित थे, आपको मालूम रहेगा चाणक्य पंडित, उन्होंने एक बात कही थी। क्या बात थी? बात ये कही थी कि ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है भैया, तो ज्ञान बांटना सीखो। अगर तुमको भी आता है तो तुम भी दूसरे को सिखाओ, जब सिखाओगे तब तुम्हारा ज्ञान बढ़ेगा और असली में मालूम पड़ेगा कि तुमको आता है कि नहीं आता है, कितना आता है कितना नहीं आता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूलाज है, हाँ बेटा, बेटा बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूलाज है, नोट कर लेना। चलो थर्ड वाले चीज़ पे बढ़ते हैं। थर्ड वाला देखो क्या है, अलग ही गजब है, देख लो। थर्ड वाला भी मैं डायग्राम बना देता हूँ, ऐसा कुछ है। यहाँ पर 90 डिग्री है, फिर यहाँ पर एल, यहाँ पर एम, यहाँ पर है एन, ओके। उसके बाद यहाँ पर है 40 डिग्री, यहाँ पर है 40 डिग्री और यहाँ पर है 50 डिग्री, 50 डिग्री, ओके। हम्म। उसके बाद देखो सबसे पहले बोला है कि फाइंड आउट करो साइन 50 भाई। फर्स्ट कुछ नहीं डिफरेंसेस से सब सेम है, सब सेम है, सब। देखो 50, देखो 50 डिग्री किधर है, यहाँ पर है एल वाला एंगल दिख रहा है 50 डिग्री। अब साइन का अपने, अपन, अपन के पास फॉर्मूला क्या है, देखो उड़ा, अ, देखो क्या है, opposite upon hypotenuse, opposite upon hypotenuse. अब अपोजिट मालूम है भाई तुमको क्या है, अपोजिट, अपोजिट, इसका अपोजिट एम एन, चलो एम एन, फिर एम एन। अभी हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस यानी 90 के सामने वाला, 90 के सामने वाला कौन है, एल एन, एल एन, खत्म हो गया, फिनिश, एकदम एकदम लल्लू पुल्लू, कुछ नहीं है उसमें। सेकंड वाला देखो, सेकंड वाला देखो, बहुत इजी एक्सरसाइज है, इसके आगे वाला भी लेके आने वाला हूँ जल्द से जल्द। कॉस 50 डिग्री, कॉस 50 डिग्री देखो, कॉस 50 डिग्री, कॉस 50 डिग्री क्या है, कॉस का देखो क्या है, और कॉस का है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, बराबर ना, हाइपोटेनस। तो एडजेसेंट देखो 50 डिग्री का है, यहाँ पर है। एडजेसेंट देखो, एडजेसेंट इसका, इसका एडजेसेंट ये है एल एम, एल एम, और हाइपोटेनस देखो कौन सा है, एल एन, समझे, समझे कि नहीं। थर्ड वाला देखो, थर्ड वाला, थर्ड वाला का रेशियो क्या है, थर्ड वाला का रेशियो क्या फाइंड आउट करना है, थर्ड वाला का रेशियो फाइंड आउट करना है टेन फोर्टी। चलो Tan forty degree is equals to, देखो टेन फोर्टी फाइंड आउट करना है अभी। टेन फोर्टी में देखो फोर्टी किधर है, यहाँ पर है टेन। अभी टेन का फॉर्मूला देखो यहाँ पर क्या है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट है। चलो डाल दो उधर opposite upon adjacent, opposite upon, opposite upon adjacent है, बराबर। तो ऑपोजिट फोर्टी का ऑपोजिट क्या है भाई, ये है एल एम है, तो लिख दो भाई एल एम, एल एम, बराबर ना। उसके बाद एडजेसेंट कौन सा है, देखो एडजेसेंट फोर्टी का एडजेसेंट ये है एम एन, एम एन। तुमको समझ में आ रहा है ना कि उड़ रहा है सब, सब निकल रहा है ऊपर से। देखो बिल्कुल इजी है, बस ध्यान दे के लेक्चर देखना। अगर इधर तलक आए हो मतलब ज़रूर कुछ ना कुछ, अ, सीख के ही जाओगे, समझे। थर्ड, अब यहाँ पर मैं फोर्थ कर दे रहा हूँ। फोर्थ, फोर्थ पूछा है तुमको, ये पूछा है कि कॉस फोर्टी डिग्री भाई बताओ कितना होता है कॉस फोर्टी डिग्री। क्या लल्लू पुल्लू सवाल पूछ रहे, देखो कुछ हार्ड वार्ड पूछे तब मज़ा आए सॉल्व वील करने, तुम्हें भी सॉल्व करने मज़ा आए, मुझे भी सिखाने मज़ा आए। देखो फोर्टी डिग्री, फोर्टी डिग्री का कॉस का क्या है, देखो एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, बराबर ना, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। एडजेसेंट देखो फोर्टी का एडजेसेंट कौन सा है, एम एन है, एम एन लिख दो। एडजेसेंट माने बाजू वाला, मैं अभी भी बता रहा हूँ, याद रखना। हाइपोटेनस, हाइपोटेनस यानी नाइन्टी के सामने वाला, यानी एल एन। चलो एल एन पुट कर दो। सब में पूछा है कि रेशियोज कितने मिलेंगे, ओके। चलो अब मैं फोर्थ वाला कर दे रहा हूँ, देख लेना ये फोर्थ वाला ज़रा ध्यान से देखना, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है पर, अ, कोई नहीं, थोड़ा सा एकदम एकदम थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, बाकी कुछ नहीं। देखो मैं यहाँ पर डायग्राम ड्रॉ कर दे रहा हूँ, ऐसा कुछ है उसका डायग्राम, ऐसा ऐसा, यहाँ पर नाइन्टी डिग्री, यहाँ पर नाइन्टी डिग्री। हम्म, उसके बाद, अ, नेमिंग है पी क्यू आर एस, यहाँ पर पी है, यहाँ पर क्यू है, यहाँ पर आर है, यहाँ पर एस है। उसके बाद यहाँ पर अल्फ़ा है, यहाँ पर अल्फ़ा है, यहाँ पर बीटा है। देखो सिंबल्स पे ध्यान दो, अल्फ़ा और बीटा, ओके। हम्म, अब क्या पूछा है देखो, पूछा है कि साइन अल्फ़ा बताओ। सबसे पहले तो बताओ साइन अल्फ़ा क्या है। साइन अल्फ़ा, ये, ये चीज़ जो है ना, ये, ये इसको अल्फ़ा बोलते हैं, अल्फ़ा। ये एक वो जैसे थीटा बताया था मैंने, जैसे ये जो चीज़ है ये, इसको बोलते हैं थीटा। ये मैंने सब बेसिक्स में करवाया हुआ है। अगर वो वीडियो, अ, मतलब अगर ये नहीं समझ रहा है तो वो वीडियो पहले देखो फर्स्ट वाला जाके, तब आ, तब आना यहाँ पर, बहुत तगड़ा समझेगा, कोई ज़रूरत ही नहीं है मतलब दूसरा कोई वीडियो देखने की, एक ही बार में समझ जाएगा सब। अभी साइन अल्फ़ा, अब साइन अल्फ़ा देखो, अल्फ़ा पहले बात किधर है देखो, अब तुमको देखना पड़ेगा। देखो यहाँ पर दो, दो ट्रायंगल्स दिए, ये बीच में से कट गया है, देखो अल्फ़ा है, अल्फ़ा, अब ये नाइन्टी डिग्री और इसका ये हाइपोटेनियस मतलब पी क्यू आर। देखो यहाँ पर ऐसे दो ट्रायंगल है, यहाँ पर है पी, यहाँ पर है क्यू, यहाँ पर है आर, यहाँ पर है 90 डिग्री और यहाँ पर है अल्फ़ा, यहाँ पर अल्फ़ा है। अब तुमको क्या पूछा है, साइन अल्फ़ा। साइन अल्फ़ा यानी क्या होता है, साइन मतलब क्या होता है, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस, बराबर ना, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस। अब अपोजिट देखो, अपोजिट कौन सा है, अल्फ़ा का अपोजिट देखो कौन सा है, अल्फ़ा का अपोजिट है पी क्यू, पी क्यू, और अल्फ़ा का, अ, हाइपोटेनस कौन सा है, ये 90 के डिग्री सा-, 90 डिग्री के सामने वाला यानी पी आर, समझे ना क्या हुआ। हम्म, उसके बाद देखो सेकंड वाला क्या दिया है, सेकंड वाला क्या पूछा है तुमको, सेकंड वाला पूछा है तुमको, अरे साइन कॉस टेन, अच्छा चलो ठीक है। हम्म, अभी देखो साइन अल्फ़ा पूछा है, उसके बाद कॉस अल्फ़ा पूछा है। हाँ अभी कॉस अल्फ़ा, कॉस अल्फ़ा तो बता दोगे ना यहाँ से, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस होता है कॉस अल्फ़ा, तो एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, तो एडजेसेंट देखो कौन सा है, अल्फ़ा के रिस्पेक्ट में एडजेसेंट देखो, यहाँ पर अल्फ़ा है, यहाँ पर एडजेसेंट है, एडजेसेंट माने बाजू वाला, बाजू वाला side R Q, R Q, और हाइपोटेनस कौन है, 90 डिग्री के सामने वाला जो है आर, अ, पी। हम्म, उसके बाद थर्ड वाला क्या पूछा है आपको, टेन अल्फ़ा पूछा है। अब टेन अल्फ़ा, टेन अल्फ़ा देखो क्या है, टेन अल्फ़ा क्या होता है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। टेन का फॉर्मूला क्या है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। अल्फ़ा, अब अल्फ़ा के रिस्पेक्ट में देखो अल्फ़ा, अल्फ़ा का ऑपोजिट कौन है, पी क्यू, पी क्यू लिख दो। उसके बाद एडजेसेंट कौन है देखो, अल्फ़ा का एडजेसेंट है आर क्यू, वो लिख दो, ख़त्म। आपका रेशियोज इतने आसान तरीके से बन रहे, बस आप-, आपको पूछा है कि क्या बनेंगे, कैसे बनेंगे। चलो यहाँ पर मैं फोर्थ भी कर दे रहा हूँ। फोर्थ पूछा है आपको साइन बीटा, ये, ये चीज़ जो है ये इसको बोला जाता है बीटा, बीटा। जैसे अपन इंग्लिश में ए बी सी डी बोलते हैं, ए बी सी डी बोलते हैं, वैसे, अ, लैटिन में अल्फ़ा बीटा गामा ऐसा बोला जाता है, वो लेटर्स होते हैं वहाँ पे। तो Trigonometry, अ, लिंक्ड है वो, वो वाले स्टेट से या वो वाले नेशन से, तभी इतना लेन देन है वो चीज़ का, अल्फ़ा बीटा गामा का, समझे। तो बीटा, बीटा देखो, बीटा कहाँ पर है देखो, देखो अभी यहाँ पर और एक ट्रायंगल है, एक ऐसा वाकड़ा ट्रायंगल है देखो, यहाँ पर एक 90 डिग्री है, यहाँ पर वापस पी है, यहाँ पर क्यू है, यहाँ पर एस है, और बीटा यहाँ पर है ऐसा, समझे, दिख रहा है। हम्म, अब देखो, अब बताओ साइन का क्या है, ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस, बराबर ना। अब ऑपोजिट देखो कौन है, ऑपोजिट, ऑपोजिट बीटा का ऑपोजिट है क्यू एस, क्यू एस लिख दो। हाइपोटेनस, हाइपोटेनस देखो 90 डिग्री के सामने वाले यानी पी एस, समझे। बहुत इजी है, कुछ नहीं है इसमें, समझे। थोड़ा वाकड़ा बन गया लाइन, चलो सीधा कर देते हैं उसको, टेढ़ा बन गया थोड़ा।
मैं भी तुम्हारे ही उम्र का हूँ, टेंशन ना लो, हम्म, सीखने में मज़ा आएगा। हम्म, फिफ्थ वाला क्या है? फिफ्थ वाला है cos beta. Cos beta, cos beta देखो, कॉस बीटा क्या होता है? कॉस बीटा यानी बीटा के कॉस, सबसे पहले तो कॉस लिख देने का। कॉस क्या है देखो, adjacent upon hypotenuse, adjacent upon hypotenuse. Adjacent देखो क्या है, एडजेसेंट, एडजेसेंट, एडजेसेंट क्या है बीटा का, एडजेसेंट यानी बाजू वाला, यानी पी क्यू। चलो लिख दो पी क्यू। अब जो हाइपोटेनस है, हाइपोटेनस यानी 90 डिग्री के सामने वाला पी एस, समझे। उसके बाद सिक्स्थ, सिक्स्थ और लास्ट चीज़ है ये, टेन बीटा क्या होता है ये पूछा है। चलो टेन बीटा का क्या होता है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट होता है, ये आपको मालूम रहेगा। Opposite upon adjacent, opposite upon adjacent है, ऑपोजिट बीटा का ऑपोजिट देखो क्यू एस दिख रहा है, चलो लिख दो क्यू एस। हम्म, उसके बाद एडजेसेंट देखो, बीटा का एडजेसेंट क्या है, पी क्यू दिख रहा है ना, पी क्यू ना, सॉरी कुछ और समझ गया, सॉरी पी क्यू देखा, देखा पी और क्यू। हम्म, चलो स्क्रीनशॉट लेना तो ले लो, या कॉपी भी करना है तो कर सकते हो। कर लिया, कर लिया कॉपी। चलो एक बात बता दे रहा हूँ, देखो यहाँ तक अगर वीडियो देख रहे हो तो समझ ही गए होंगे कि मतलब हमारा मोटो क्या है चैनल का। हमारा चैनल का एक टैगलाइन है, हमने जो बनाया है, your excellence is our achievement, और वो हमें अचीव करना है। तो आप हमारी मदद करें ये अचीव करने में। और कैसे करोगे? शेयर करो अपने दोस्तों में, भला करो दोस्तों का, और तुम भी सीखो, बहुत तगड़ा नॉलेज मिलेगा। हमारे चैनल को SBSCRIBE करना, शेयर करना और लाइक भी दे के जाना, समझे। चलो, और वो बेल आइकन जो है वो प्रेस करके जाना, क्योंकि बाद में पीछे छूट जाओगे तो मुझे नहीं बोलना, समझे। चलो बाय बाय।